हेलो नमस्कार मित्रों, मैं Nanhe Ram, हमारे YouTube channel Pal coaching centre NR में आपका स्वागत है। आज हम आपको हाई स्कूल के मैथ की प्रश्नावली तीन दशमलव दो का सॉल्यूशन करना बताएंगे। तो चलते हैं, हल करते हैं। देखिए प्रश्न नंबर एक, प्रश्न नंबर पहले का मैं पहला क्वेश्चन दे रहा हूँ, आपको स्क्रीन पर मिल रहा है। तो इसमें लिखा है कि कक्षा दस के दस विद्यार्थियों ने, कक्षा दस के दस विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो, ध्यान से समझिए, यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो तो प्रतियोगिता में भाग लिए गए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न नंबर एक का पहला प्रश्न है। तो इसे हमें हल करने को कहा और इसमें यह कह रहा है कि समीकरणों के युग्म बनाकर और उनके ग्राफीय विधि से हल कीजिए। समीकरणों के युग्म बनाना है और ग्राफीय विधि से हल करना है। चलिए देखिए कैसे होगा, करते हैं शुरू। पहले का पहला, तो पहली लाइन में हमें दिया है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है। देखिए ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि लड़कियों की संख्या दे रहे हैं, कह रहे हैं कि लड़कों की संख्या से चार अधिक है। अगर हमने लड़कों की संख्या, देखो लड़कियों की संख्या अगर एक्स मान लो तो लड़कियों की संख्या वाई मान लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो माना, सॉरी, पहले हम लड़कियों की संख्या मान लेते हैं, एक्स मान ली। अब लड़कों की मान लो, तथा लड़कों की संख्या बराबर बाई। देखिए कक्षा दस के टोटल कितने विद्यार्थी हैं, टोटल विद्यार्थी हमें दिए गए हैं दस। कक्षा दस के दस ही विद्यार्थी बताएं। तो अगर हम दोनों को जोड़ें, देखिए शर्तानुसार, पहली शर्त के अनुसार, पहली शर्त क्या है कि दोनों जो छात्र और छात्राएं हैं वो दस हैं, तो कुल छात्र छात्राओं की संख्या प्रथम शर्त दो शर्तें दे रखी हैं इसमें। पहली शर्त ये दी है कि दोनों की संख्या जो है वो दस है। देखिए प्रथम शर्त शर्त अनुसार कुल विद्यार्थियों की संख्या, कुल विद्यार्थी हैं हमारे पास दस, लेकिन हमने जो माने हैं वो एक्स और वाई माने हैं, तो वैल्यू रख देते हैं दोनों की। देखो एक्स प्लस वाई दोनों मिलकर के हमारे पास हो रहे हैं दस। इसे हम समीकरण नंबर लिख देंगे एक। अब दूसरी शर्त देखिए, दूसरी शर्त अनुसार क्या कहा है? दूसरी शर्त यह है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है। तो लड़कियों की संख्या क्या है? लड़कों की संख्या से चार अधिक है। तो देखिए, सॉरी ये मिस्टेक से गलत लिख गया है, लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक है, ये दूसरी शर्त है। अगर हमें इन दोनों को बराबर करना है, इधर देखिए ये लड़कियां हैं एक्स और इधर मैंने लिख दिया बराबर लिख के वाई। एक्स जो है वो लड़कियों की संख्या और वाई जो है वो है लड़कों की संख्या। हम लेकिन मुझे तो बराबर करना है क्योंकि हमने बराबर लगाया, ये बराबर नहीं है अभी। लड़के क्या कह रहा है, लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक है, मतलब चार जो हैं इसमें लड़कियां ज़्यादा हैं लेकिन ये चार कम है। अगर हम इसमें चार और बिठा दें, ये ऐसे कर सकते हैं इसे, या फिर लड़कियों में से लड़कों की संख्या घटा दो, जैसे एक्स और माइनस वाई करेंगे तो चार बचेगा, ऐसे कर सकते हैं हम, या फिर इस प्रकार कर सकते हैं। तो ऐसे हम इसे कर सकते हैं। इसलिए इसे अब समीकरण नंबर इसे दे दो दो, समीकरण इसे हमने दो लिखा। अब प्रथम समीकरण से देखिए, समीकरण हमने दोनों के युग्म बना ली, समीकरण एक ये होगी, दो ये होगी। अभी हमें समीकरण दोनों क्लियर हो गई। इसके बाद में हमें प्रथम समीकरण से अपने बिंदु निकालना है एक्स और वाई के। तभी देखो ग्राफ जब भी हल करो तो एक्स कॉमा वाई में होता है ग्राफ, तो एक्स के और वाई की वैल्यू हमें पता होना चाहिए। देखिए प्रथम समीकरण से, समीकरण एक से, समीकरण एक से। समीकरण एक में हमें दे रखा है x plus Y बराबर दस। तो यहाँ से हम एक चीज़ को रोक लेते हैं, या तो x को रोको तो y को उधर भेज दो, y रोको तो x को इधर रोक लो। चलो मैं x को रोक लेता हूँ, y को उधर भेज देता हूँ। ये दस हो जाएगा, y उधर जाके हो गया माइनस का। अब जब हमारी ये स्थिति आ जाती है, हमें x की वैल्यू निकालनी है। देखिए x की वैल्यू कैसे निकालते हैं। X की वैल्यू निकालने के लिए हमें समीकरण ये जो है दिया है हमें, इसमें y का मान रखना होगा। एक दो तीन चार ऐसे करके रखेंगे और हमारे मान निकलते आएंगे। ठीक है, तो आप कोई भी वैल्यू रख सकते हैं। देखो यहाँ तो कोई कटने का अदर, अगर इधर कोई संख्या होती तो काटने का भी झाड़ रहता हमें, लेकिन इसमें ऐसी कोई समस्या हमारे लिए नहीं है। जब ऐसी कोई समस्या नहीं है तो हम कोई भी वैल्यू इसमें रख देंगे और हमारे मान अपने आप निकलते आएंगे पहली शर्त के अनुसार। तो ये होगा इसमें। देखो इसमें मैं एक दो तीन चार ही रख देता हूँ, बस तीन मान निकालने होते हैं हमारे लिए। देखिए एक दो तीन रख देते हैं, बाई बराबर एक, एक रख दो। अभी अभी बाई बराबर क्या रख दें, एक रख दें। तो x बराबर दस माइनस वन, बाई जहाँ था वहाँ हमने एक लिखा, तो हमें x का जो मान मिला वो नौ मिला। X का मान कितना मिला, नौ मिला। अब देखिए ये x का मान हमें नौ मिल गया। इसके बाद x बराबर y बराबर हमने वन रखा तो नौ मिला। अब दो रखेंगे तो ऐसे ही करके जब दस में से दो घटाओगे आठ मिलेगा, दो घटाओगे तो देखो लिख दो इधर, यहाँ पे हम ये दस है इसको आधा कर लेते हैं, इसकी वैल्यू एक ना रख के हम रख देते हैं तीन चार पाँच रख लो तो समथिंग बराबर बराबर आ जाएगा। देखो तीन तीन रख दो, तीन रखो फिर चार रखो फिर पाँच रखो। अभी मैंने यहाँ तीन रखा तो मिलेगा हमारे लिए सात, सात मिला। देखो कैसे मिला, ये साफ करके लिख दे रहा हूँ मैं। जैसे x बराबर दस, अब जो y है, अब यहाँ पे हम y बराबर मैं इधर लिख देता हूँ कि y बराबर कितना रखना है, y बराबर हम रख रहे हैं अभी तीन। ठीक है, ये बात लिख भी देंगे, लिखो तो कोई बात नहीं, नहीं लिखो तब भी कुछ, माइनस तीन, क्योंकि यहाँ पे y है, जहाँ y है वहाँ पर y ना लिख के y की जगह तीन लिखो, फिर चार लिख दो, फिर पाँच लिख दो, या फिर पाँच छः सात आठ कोई भी संख्या आप लिख लो जो मन हो। तो x बराबर हमें क्या मिलेगा, एक्स बराबर मिला हमारे लिए सात। कब? जब हमने तीन रखा। अब बाई बराबर हम अब कुछ और रखते हैं, बाई बराबर अब हम चार रख देते हैं। देखो चार रखा तो एक्स बराबर हमें मिला, देखिए एक्स बराबर कितना मिलेगा, छः। यहाँ पे लिख देना कि बाई बराबर चार है, बाई बराबर चार रखा हमने तो हमें कितना मिला है, छः। अगर हम इनके बिंदु की बात करें यहाँ से, देखिए कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे कि एक्स बाई बराबर लिखा भी है, इससे कोई दिक्कत नहीं, बाई बराबर तीन तो एक्स बराबर सात, या फिर ऐसे लिख दो बाई बराबर तीन कॉमा, जब बाई बराबर तीन लिखा तो हमने एक्स बराबर हमें मिला है सात, ऐसे करके लिख देंगे। इधर हमने क्या करा है कि बाई बराबर जब चार रखा है, बाई बराबर यहाँ पे बढ़ा दो, ये बाई बराबर चार रखा तो हमें एक्स बराबर छः मिला। इस प्रकार से ये बिंदु हमें मिलते जाएंगे। ठीक इसी प्रकार हमें और वैल्यू निकालना है। अब हमें बाई बराबर पाँच रख देना है, चार रख लिया, पाँच रख दो। इस वाली समीकरण में इसमें ये ध्यान रखना है कि जहाँ बाई लिखा हमें चार पाँच छः रखते जाना है, वैल्यू निकालते जानी है। तो अब हम रख देते हैं बाई बराबर पाँच, बाई बराबर पाँच रख देते हैं। जब बाई बराबर पाँच रखेंगे तो एक्स बराबर भी पाँच आ जाएगा। क्यों? क्योंकि दस में से पाँच जाएगा, यहाँ पे दस माइनस पाँच लिखेंगे तो पाँच ही बचेगा। ठीक है, अब अगर हम इसके टेबल की बात करें, इसकी टेबल इधर बना ले रहा हूँ, छोटी सी एक टेबल इधर, ये देखो। देखो इधर x लिखा हमने, इधर लिख दे रहे हैं y। तो हमने जब y बराबर तीन रखा है, y बराबर देखो y का मान कितना रखा हमें, हमने रखा तीन, तो हमें x का मान क्या मिलेगा, x देखो y बराबर जब तीन रखा है तो x बराबर आया सात, ये लिखा है, ये y बराबर तीन है तो x बराबर सात, तो जब y का बॉक्स थ्री है तो x का कितना हो जाएगा सात। ऐसे ही अब y का मान हमने रखा चार तो x का मान कितना आया, छः आया। y का मान कितना रखा है चार, y वाले में चार लिखो तो x वाले में आएगा छः निकल के। अब y वाले में पाँच लिखो तो इसमें भी पाँच आएगा। ये हमने समीकरण एक से निकाल लिया। ये हमें ग्राफ बनाने के लिए इनकी आवश्यकता पड़ेगी। अब समीकरण दो से देखो, समीकरण सेकंड से देखिए, समीकरण सेकंड क्या है हमारे पास, हमें समीकरण दे रखा है x बराबर y plus चार, x बराबर y plus चार। देखो हम्म, एक्स बराबर वाई प्लस चार। देखो यहाँ भी हमें वाई का कोई भी मान रख दो जो मर्जी हो, तो हम कोशिश ये करेंगे कि ये दस से नीचे ही रहे, क्योंकि हमारे जो अगले ये इसके मान आए हैं वो दस से नीचे ही आए हैं, इसलिए हम यहाँ पे अब y बराबर रख देते हैं एक। जब y बराबर हम एक रखेंगे तो x बराबर हमें प्राप्त होगा, देखो y की जगह एक रखो प्लस चार, एक प्लस चार, एक और एक पाँच, एक और चार पाँच, ये पाँच हो गया। तो जब हम y बराबर एक रख रहे हैं तो हमें कितना मिल रहा है, पाँच मिल रहा है। ऐसे ही जब y बराबर हम दो रखेंगे तो चार ये इसमें रखना है, y की जगह रखना है, यहाँ यहाँ पे लिख दो दो, तो चार दो और चार छः हो जाएगा। तो x बराबर यहाँ कॉमा लगा देना है थोड़ा सा, x बराबर हमें मिल जाएगा चार, सॉरी दो और चार छः, ये छः मिलेगा दोस्तों। ऐसे ही y बराबर जब हम रखेंगे तीन तो हमें कितना मिलेगा, तो हमें मिलेगा तीन और चार सात। तब ये अब इसका भी एक बॉक्स बना दो इधर साइड से, देखो इधर ये ऐसे करके लिख लेंगे। ये लिखना इतना ज़रूरी भी नहीं है, यही है कि इससे हमारे मान एकत्रित हो जाते हैं, इधर उधर नहीं ढूंढने पड़ेंगे। ये ऐसे करके कर लेंगे हम। और इधर x लिख दो और इस वाले में लिख दो y। अब देखिए हमने y का क्या रखा है तो x क्या आया हमारे पास, y का हमने मान रखा वन तो x का मान हमारे पास आया फाइव। देखिए y का मान वन रखा तो x का मान फाइव आया है, y का मान दो रखा तो x का छः आया है, y का दो है x का छः है। देखो छः की सीध वाले बॉक्स में। अब y का मान हमने तीन रखा है, y का मान तीन रखा तो x का मान हमें यहाँ x में लिखना भूल गया हूँ, x बराबर सात मिला। आप एग्जाम में बिल्कुल सेम ऐसे ही करिए, कोई कोई गलती नहीं करेगा, वो बिल्कुल ओके चेक करेगा, एकदम पूरे नंबर देगा। अभी मैंने ये बॉक्स दोनों निकाल लिए, अब हमें इनका ग्राफ ड्रॉ करना है कि भाई ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं। तो बच्चों देखो, सबसे पहले तो अगर ग्राफ आपको और अच्छा ड्रॉ करना है तो ग्राफ पेपर होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, अगर नहीं है कोई बात नहीं, तो आप स्केल की सहायता से देखिए मैंने ये अक्ष बना दिए हैं इसके, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। देखो ये जो खड़ी लाइन होती है, मैं ग्राफ की जानकारी पहले भी अपने कई प्रश्नों में दे चुका हूँ। ये जो लाइन होती है ये वाली, इसे हम बोलते हैं एक्स अक्ष, सॉरी वाई अक्ष।
बाई अक्ष में यहाँ पे इसका नाम दे दे रहा हूँ बाई। और यही देखो ऊपर की ओर जो होगी तो बाई होगी, प्लस का होगा, और अगर नीचे की ओर होगी तो यही जो होगी वो माइनस की होगी इधर, तो इसे लिखेंगे बाई डैश। ऐसे ही एक्स का रहता है, एक्स अक्ष अगर हमारी सीधे हाथ की तरफ है तो ये प्लस का रहेगा, सॉरी इस पर डैश नहीं लगेगा, प्लस वाले पे डैश नहीं होता, माइनस वाले पे डैश लगता है। इधर एक्स डैश, इधर जिधर जिधर डैश लगा होता है वो सारी संख्याएँ उधर माइनस की आती हैं, जिधर डैश नहीं होता उधर प्लस की आती हैं। तो अब मैं देखो ये मैंने बिंदु खींचे हैं, आपको करना क्या होगा कि सबसे पहले संख्याएँ देख लो अपनी कि हमने जो बॉक्स निकाले उसमें अधिक से अधिक से अधिक कितनी संख्याएँ हैं, अधिक से सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे बड़ी संख्या सात है इसमें, और इसमें इसमें भी सात है, मतलब हमारा जो वैल्यू जाएगा वो सात से ऊपर नहीं जाएगा, सात तक ही रहेगा। इसलिए हमें एक लाइन सीधी खड़ी खींचना है और एक ऐसी करके खींच लेना है। फिर सीधे हाथ की तरफ एक्स अक्ष जो है इस पे प्लस की संख्याएँ रहती हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात, एक और चाहो तो लगा दो आठ, लेकिन वहाँ तक हमारा सवाल नहीं जाएगा। ऐसे ही इधर ये माइनस की रहेंगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखो इस पे माइनस लगा दो, माइनस माइनस माइनस, ये सब माइनस की रहेंगी। देखिए बाई जिधर डैश नहीं होता मैंने बताया प्लस की रहती हैं वो संख्याएँ। तो एक ये ध्यान रखना है, यहाँ जो होता है ये जीरो होता है, जीरो से इधर एक शुरू होगा, इधर शुरू होगा, इधर इधर, ऐसा नहीं करें कि ऊपर से एक दो तीन चार पाँच लिखते हुए लाएं, ऐसा नहीं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और लिख दो कोई बात नहीं, आठ, एक ज़्यादा कर लो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इधर ये देखो बाई डैश लिखा हुआ है इस पे, बाई डैश, ये बाई डैश है तो ये निगेटिव हो जाएगा, निगेटिव मान होंगे इसके। एक माइनस का रहेगा, दो माइनस का रहेगा, तीन चार पाँच छः सात, और इधर एक और लिख दे रहे हैं हम आठ। ठीक है, अब हमें ग्राफ ड्रा करना है। देखिए ग्राफ ड्रा करना बहुत आसान होता है, बच्चों का खेल है, कोई बात नहीं इसमें।
ये ये हमने जो निकाले हैं अपने बिंदु निकाले हुए हैं, ये समीकरण एक का है और ये समीकरण दो का। तो हम सबसे पहले समीकरण एक के बिंदुओं पर जो है रेखाएँ खींच लेते हैं। ये देखो, ये तो हमें करना क्या है कि एक बिंदु x का देखना है और एक देखना है इसमें y का। इनमें इधर देख लें कि इनमें किसी बॉक्स में किसी संख्या पर हमारा माइनस नहीं आया है लग के, तो हमारी माइनस में तो जाएंगी नहीं संख्याएं, सब प्लस में रहेंगी। प्लस में किधर किधर रहेंगी, इधर प्लस में रहती है, इधर, और ये देखो ये इधर माइनस में हो जाएगी, इन पे भी माइनस में हो जाती है। तो चलिए ग्राफ ड्रा कर लेते हैं। सबसे पहले देखो इधर x का सात लेना है और y का तीन। y plus वाला ध्यान रखें, इस पर डैश नहीं, मतलब माइनस आता तो हम डैश तरफ जाते, संख्या पे माइनस होता तो ये हमारे दोनों प्लस के हैं, सात भी प्लस का तीन भी प्लस का। तो x और y हमें वो देखना है जिन पे डैश नहीं लगी, ठीक है। तो देख लो एक नज़र, बिंदु x का सात देखिए और y का तीन देखो। X ये वाला मैंने कहा था प्लस का है तो प्लस पे सात की तरफ चलना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात ये आ रहा है, लेकिन y की तरफ कितना चलना है, तीन। देखो एक दो तीन, दो बिंदु है ना हमारे, एक ये, ये तीन और सात, x का सात y का तीन। तो प्लस तरफ चलना है तो ये x का इस सीध पे हमें आगे बढ़ाना होगा कि देखो ये इधर ऐसे करके ये इसका सीध कहाँ मिल रहा है आके, ये ये यहाँ पे आके कहीं मिलेगा बिंदु हमारा, ये बिंदु, बस इसे बिंदु और बना दो सही से। एक बिंदु और देख लो, इसका ज़्यादा नहीं देखना, छः और चार, एक्स का छः दे रहे हैं और बाई का चार दे रहे हैं, ये तो ये जो है बाई का ही है, एक्स का छः देखो छः ये होगा और इसका चार ये, लगभग ये इस सीधे पे आएगा हमारा, इस सीधे पे ये, हाँ तो लगभग बिंदु हमारा ये गिरेगा, ये बिंदु होगा, ये बिंदु होगा। अब हम देख लेते हैं दूसरे वाले, इसका एक बिंदु और वैसे आया है, ये पाँच पाँच, ये पाँच एक्स है और पाँच ही बाई है। तो देखो ये अगर हम इसको खींचेंगे तो ये इस सीधे से चलोगे और पाँच तक, हम्म, ये आ जाएगा कहीं। ये इसकी सीध देखो मिला के कहाँ मिल रहा है, दोनों की सीध पे हो, इधर से पाँच, बाई वाला पाँच की सीध और यहाँ आएगा कहीं ये, और इधर से इसकी सीध।
अब इन तीनों बिंदुओं को हमें स्केल से अपने मिला देना है। देखिए ऐसे करके, ऐसे करके हमें ये तीनों बिंदु मिला देना है। ये हमारी समीकरण फर्स्ट से, देखिए थोड़ा बहुत आगे पीछे हो गया, इस वजह से ये बिंदु एक रेखा पे नहीं आए, एक पे ही आती हैं। अब ऐसे ही हमें समीकरण नंबर सेकंड को देखना है। देखिए समीकरण दो से ये वैल्यू आई, हाँ एक्स का पाँच देखो, वाई पे एक, एक्स की तरफ हमें पाँच चलना है, एक दो तीन चार पाँच, और वाई की तरफ एक, मतलब एक, ये ये इस सीधे पे आके मिलेगा कहीं यहाँ पे, ये है यहाँ, यहाँ पे मिलेगा, ये मिलेगा। देखो ये पाँच का इधर है तो ये ग्राफ जो पेपर होता है उसमें सब कुछ लाइनें खिंची हुई होती हैं, तो हमें उसमें कम दिक्कत होती है, वो बहुत ज़्यादा आरामदायक होता है। अब एक बिंदु इसका ये हो गया, बिंदु हम लिख भी देंगे अभी बाद में लिख देंगे सब। अब इसका देखो छः देख लो, एक्स वाला और वाई वाला दो, एक्स पे छः चलो, एक्स पे छः प्लस की ये हैं, जब प्लस के हैं तो हमें एक्स की तरफ चलना है, डैश एक्स डैश की तरफ नहीं चलना, इधर नहीं आना है, क्योंकि हमारे प्लस की वैल्यू है तो प्लस में ही रहना है। तो छः इस पे आओ और उसका है दो, छः और दो, ये छः यहाँ पे होगा तो इसका दो लगभग यहाँ के इस सीध पे आएगा, इस सीध पे, इस सीध पे आया। अब हमें और बिंदु देखना है, एक और है सात कॉमा तीन, सात और तीन, एक्स का सात है और वाई का तीन है, एक्स का सात और वाई का तीन, ये है, मतलब यही। अब इन बिंदुओं के नाम लिख दो। देखो ये कौन कौन सा बिंदु हो रहा है, पहले एक्स वाला लिखते हैं फिर वाई वाला। ये अगर हम इस बिंदु की बात करें तो पहले एक्स का पाँच है कॉमा, ये इस सीध से इस सीध पे है तो पाँच ही रहेगा। ये देखो पाँच की सीध पे, ये देखो एक्स का छः कॉमा वाई का चार, ये बिंदु लिखें सात कॉमा तीन, ये वाले लिखो छः पाँच कॉमा एक, देखो एक्स का पाँच है वाई का एक है, एक्स का बिंदु पहले लिखते हैं और ये वाला भी लिख दो, ये है छः कॉमा दो, छः कॉमा दो। अब इन दोनों बिंदु, अब इन दोनों बिंदुओं को मिलाओ आपस में, ये ये और ये इसी पे आया, देखो तो अब हमें ये देखना है कि दोनों बिंदु एक दूसरे को कहाँ प्रतिच्छेद कर रहे हैं, सात कॉमा तीन पे। तो हमने जो मान निकाले लिखे थे, देखो ये सात किसका मान है, एक्स अक्ष है। एक्स हमने किसकी संख्या मानी थी, छात्राओं की, लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या, लड़कियां हैं एक्स और लड़के हैं वाई। अगर ये लड़कियां हुई तो ये लड़के हो गए। आगे आंसर इसी में मिल गया ग्राफ में। तो हमारा जो फाइनल आंसर होगा इसका कि क्या होगा, लड़कियां बराबर सात हो जाएंगी हमारी, लड़कियां बराबर सात। देखो ये कॉमा जो बिंदु होते हैं वो एक्स कॉमा वाई होते हैं, तो एक्स का मान सात और वाई का मान तीन। दोनों रेखाओं ने एक दूसरे को प्रतिच्छेद जिस बिंदु पे करा है वही हमारा आंसर है। और लड़के कितने आ गए फिर, लड़के आ गए हमारे चार। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस प्रकार।